नमस्कार, HDV News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता दें जो अरविंद केजरीवाल से जुड़ी हुई सामने आ रही है। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डिग्री विवाद में Arvind Kejriwal और संजय सिंह को बड़ा झटका लगा है। Gujarat high court ने मानहानि केस की सुनवाई रोकने से इंकार कर दिया है। यहां की अभी तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग आज की अगर बात की जाए, यहां पर अरविंद केजरीवाल से जुड़ी हुई लगातार आम आदमी पार्टी को झटके पे झटका पिछले कुछ दिनों से मिल रहा है। संजय सिंह राज्यसभा से निलंबित होते हैं, सुशील कुमार रिंकू लोकसभा सांसद वो भी निलंबित होते हैं, फिर राघव चड्ढा पर यहां जो है एक्शन की मांग उठती है। दरअसल पीएम मोदी के डिग्री विवाद में मानहानि केस का सामना कर रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को ये Gujarat high court से कुछ देर पहले ही बड़ा झटका लगा है। Gujarat high court ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की उस मांग को खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने रिवीजन पिटीशन के लंबित रहने तक निचली कोर्ट में मानहानि केस की सुनवाई को रोकने की मांग की थी। दरअसल Gujarat high court के जस्टिस समीर दवे ने Arvind Kejriwal और संजय सिंह की अर्जी पर सुनवाई की। Arvind Kejriwal और संजय सिंह की तरफ से कोर्ट में पेश हुए वरिष्ठ वकील मिहिर जोशी ने तमाम दलीलें रखी, तमाम दलीलों को पेश किया गया। जोशी ने कोर्ट से हाई कोर्ट में लंबित रिवीजन पिटीशन के लंबित रहने तक मानहानि केस की सुनवाई रोकने की मांग की। कोर्ट ने सुनवाई के बाद केजरीवाल की मांग को सिरे से खारिज कर दिया। दरअसल गुजरात विश्वविद्यालय मानहानि केस में आम आदमी पार्टी के संयोजक या फिर कहा जाए दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और उनके साथ ही संजय सिंह को ये अहमदाबाद की निचली अदालत में पेश होना है। Gujarat high court के फैसले ने दोनों नेताओं की मुश्किलों को और ज्यादा बढ़ा दिया है। दरअसल पीएम मोदी के डिग्री विवाद से Gujarat high court ने फैसला सुनाया था। इसके बाद दोनों नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, प्रेस वार्ता का आयोजित किया था। इसके बाद Gujarat University ने मानहानि का केस किया था। इसमें दोनों नेताओं को पेश होने के लिए समन भी जारी किए गए थे, लेकिन पिछली बार दोनों नेताओं को कोर्ट ने छूट दे दी थी क्योंकि उस समय उनके वकीलों ने दिल्ली में बाढ़ का हवाला दिया था। अब कहां बाढ़ है, उस समय दिया था, अभी भी पेश नहीं हो रहे। मेट्रोपॉलिटन कोर्ट ने समन से राहत पाने के लिए Arvind Kejriwal जो है सेशन कोर्ट गए थे, लेकिन वहां पर Gujarat University की तरफ से पक्ष नहीं रखे जाने से जो है राहत नहीं मिल पाई थी। इसके बाद Arvind Kejriwal और संजय सिंह ने हाईकोर्ट का रुख किया था कि हाईकोर्ट की तरफ चलते हैं। हाईकोर्ट में भी दोनों नेताओं को अब राहत नहीं मिली है। दरअसल मिहिर जोशी ने कोर्ट में कहा कि उन्होंने मेट्रोपॉलिटन कोर्ट के समन के खिलाफ सेशन कोर्ट में अर्जी लगाई थी, लेकिन वहां गुजरात विश्वविद्यालय की तरफ से दलीलें रखने के लिए 20 दिन का समय मांगा गया। जोशी ने कहा कि हमने इस बारे में जो है 25 जुलाई को गुजरात विश्वविद्यालय को सूचित किया था। फिर आगे जोशी ने यह भी कहा कि मैं आपसे मजिस्ट्रेट कोर्ट में कार्यवाही पर रोक लगाने का आग्रह करता हूं। सेशन कोर्ट के समक्ष रिवीजन पिटीशन पर जल्द सुनवाई और फैसले का आदेश पारित करें। दरअसल कथित अपमानजनक बयानों पर Gujarat University द्वारा दायर मानहानि मामले में दोनों को 11 अगस्त यानी कि आज के लिए तलब किया गया था। इससे पहले 5 अगस्त को सिटी सिविल और सेशन कोर्ट अहमदाबाद ने उनकी पुनर्विचार याचिका का निपटारा होने तक मुकदमे की कार्यवाही पर रोक लगाने की उनकी याचिका को खारिज कर दिया था। बहरहाल मामले की पृष्ठभूमि क्या है, क्या पूरा मामला है, उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। क्या ये मानहानि का केस है। दरअसल भारतीय दंड संहिता यानी कि आईपीसी की धारा 500 के तहत Gujarat University द्वारा अपने registrar doctor Piyush M Patel के माध्यम से दायर आपराधिक शिकायत में Arvind Kejriwal और संजय सिंह के कथित बयानों का हवाला दिया गया था, जिसमें उन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में व्यंग्यात्मक और अपमानजनक बयान देने का आरोप लगाया गया। Twitter हैंडल पर भी प्रधानमंत्री Modi की डिग्री को लेकर यूनिवर्सिटी पर निशाना साधा जा रहा और उसी के चलते ये पूरा जो है यहां पर केस सामने आया। कथित बयान क्या था वो भी आपको बता देते हैं। कथित बयान इस प्रकार है कि अगर डिग्री है और वो सही है तो डिग्री दी क्यों नहीं जा रही है। फिर आगे कहा गया कि गुजरात और दिल्ली यूनिवर्सिटी डिग्री क्यों नहीं दे रही हैं। डिग्री इसलिए नहीं दे रहे हैं कि हो सकता है कि डिग्री फर्जी हो, डिग्री नकली हो। अगर प्रधानमंत्री जी दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं, Gujarat University से पढ़े हैं, तो Gujarat University को सेलिब्रेट करना चाहिए कि हमारा लड़का जो है देश का प्रधानमंत्री बन गया। वो उनकी डिग्री को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। फिर आगे उसमें कहा गया कि यूनिवर्सिटी प्रधानमंत्री की फर्जी डिग्री को सही साबित करने में जुट गई। ये वो बयान हैं जिन्हें यूनिवर्सिटी ने अपनी शिकायत में Arvind Kejriwal के हवाले से लिखा है, जो कहा गया Arvind Kejriwal की तरफ से। और शिकायत में कहा गया कि कथित बयान Gujarat high court के आदेश के ठीक बाद दिया गया, तुरंत बाद, जिसमें केंद्रीय सूचना आयोग यानी कि सीआईसी के 2016 के आदेश को खारिज कर दिया गया, जिसमें Gujarat University को दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को नरेंद्र दामोदर Modi के नाम पर डिग्री के बारे में जानकारी प्रदान करने का निर्देश दिया गया। बहरहाल शिकायत में आगे कहा गया कि Gujarat high court के आदेश के तुरंत बाद Arvind Kejriwal ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में Gujarat University के खिलाफ अपमानजनक बयान दिए, जबकि उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि प्रधानमंत्री की डिग्री यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर बहुत पहले ही प्रकाशित हो चुकी है। वो पहले से ही वेबसाइट पर है, फिर भी Arvind Kejriwal ड्रामा कर रहे हैं।
अमित शाह भी दिखा चुके हैं जब राष्ट्रीय अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के। अब महत्वपूर्ण बात यह है कि यूनिवर्सिटी ने अपनी शिकायत में यह भी तर्क दिया है कि मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने अपनी व्यक्तिगत क्षमता और राज्य के मामलों के लिए नहीं में बयान दिया है। वहीं इसी साल अप्रैल में अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जयेश भाई चोवतिया ने यह पाया कि प्रथम दृष्टया Arvind Kejriwal और संजय सिंह दोनों ने Gujarat University को निशाना बनाया, क्योंकि उनके द्वारा कहे गए शब्द व्यंग्यात्मक हैं और लोगों के मन में Gujarat University की छवि को निशाना बनाने के लिए थे। ये पूरा मामला था। अब इसमें आगे कोर्ट ने कहा कि यह स्वाभाविक है कि आरोपी लोगों के बयानों के कारण जो लोग Gujarat University की साख जानते हैं और जो लोग Gujarat University को नहीं जानते हैं, उनके मन में Gujarat University के प्रति अविश्वास पैदा हो जाएगा। वहीं कोर्ट ने यह भी कहा कि यदि राजनीतिक पदाधिकारी अपने लोगों के प्रति अपना कर्तव्य पूरा करने के बजाय अपनी व्यक्तिगत दुश्मनी या फिर स्वार्थ के लिए विरोधियों या फिर उसी व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से अगर कोई काम करते हैं और यदि वह ऐसे कोई शब्द बोलते हैं तो उन शब्दों को लोगों के भरोसे का उल्लंघन माना जाएगा और बोले गए शब्द व्यक्तिगत माने जाएंगे। ये उस क्रम में है जिसमें न्यायालय ने न्यायालय के समक्ष जो है उनकी व्यक्तिगत उपस्थिति का निर्देश दिया। बहरहाल तो यहां पर यह बड़ा झटका आम आदमी पार्टी को लगा, जबकि हमने आपको जो पूरी इसकी पृष्ठभूमि बताई कि पहले से ही यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर डिग्री प्रकाशित की जा चुकी है। जब अमित शाह राष्ट्रीय अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के, मोदी सरकार 1.0 में, उस समय भी उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी और Gujarat University की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री को सार्वजनिक किया था प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से। उसके बावजूद जानबूझ करके आम आदमी पार्टी Arvind Kejriwal इसी मुद्दे पर जो है लगातार पिछले एक लंबे समय से लगे हुए हैं और इसी में जो उनको पेश होने के लिए कहा गया था 11 अगस्त को, अब उनको पेश नहीं होना था। पिछली बार चलो बाढ़ का हवाला दे दिया और गुजरात इलेक्शन के समय तो सुबह शाम दिन रात वहीं रहते थे Arvind Kejriwal, अब उनको क्या दिक्कत है गुजरात में जाकर के कोर्ट के समक्ष पेश होने की? ये यहां पर सवाल उठ रहा है कि केवल राजनीति करने के लिए पहुंचते हैं। तो इसीलिए यहां पर रोक लगाने के लिए कि वहां की जो इस समय कार्यवाही चल रही है उस पर रोक लगाई जाए, इसलिए हाईकोर्ट का रुख किया था। अब हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है उस मांग को और बड़ा झटका यहां पर आम आदमी पार्टी को लगता हुआ। बहरहाल अब इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो, जो भी प्रतिक्रिया हो, आप जरूर हमारे से कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।